हम सब के लिए एक और दुखद खबर, nahin rahe bhajan गायकी के उस्ताद नरेंद्र चंचल जी। नरेंद्र चंचल लंबे समय से बीमार थे, दो महीने से दिल्ली के एक अस्पताल में एडमिट थे और आज दोपहर यानी फ्राइडे को करीब बारह बजकर पंद्रह मिनट पर उन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। ये वाकई एक दुख भरी न्यूज़ है। अमृतसर के एक पंजाबी परिवार में 16 अक्टूबर 1940 को नरेंद्र चंचल जी का जन्म हुआ था। पिता का नाम था चेतराम खरबंदा और माता का नाम था कैलाशवती। बचपन से ही मां कैलाशवती को देवी के भजन गाते हुए सुना तो नरेंद्र चंचल को भी शौक हुआ और वो भी भजन गाने लगे। भजन सम्राट कहे जाने वाले नरेंद्र चंचल की आवाज़ आज भी माता की चौकी और जगराते में गूंजती है। उन्होंने फिल्मों में भी एक से बढ़कर एक हिट गाने दिए। बॉलीवुड में उनका सफर शुरू हुआ फिल्म बॉबी से, जिसमें उन्होंने गाया बेशक मंदिर मस्जिद तोड़ो, और इस पहले ही गाने से उन्हें मिला बेस्ट सिंगर का फिल्म फेयर अवार्ड। उसके बाद उन्होंने कई सुपरहिट गाने दिए। 1974 में फिल्म बेनाम में उन्होंने गाया यारा ओ यारा मैं बेनाम हो गया। ये गाना बहुत बड़ा हिट साबित हुआ था। रोटी कपड़ा और मकान में उन्होंने गाया बाकी कुछ बचा तो महंगाई मार गई। 1980 में फिल्म आशा में मोहम्मद रफ़ी साहब के साथ गाया तूने मुझे बुलाया शेरावालिए। ये भी काफ़ी हिट गाना साबित हुआ था। नरेंद्र चंचल जी बचपन से ही मोहम्मद रफ़ी साहब के गाने गाते थे। chal ud jaa re panchhi के अब ये देश हुआ बेगाना, रफ़ी साहब का ये गाना उनको बहुत पसंद था और वो अक्सर इस गाने को भी गाते थे। नरेंद्र चंचल जी की माँ सबके सामने अक्सर कहती थी कि ये मेरा मोहम्मद रफ़ी है, तो नरेंद्र चंचल जी कहते थे कि मैं मोहम्मद रफ़ी नहीं, मैं नरेंद्र चंचल हूँ। वो अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहते थे। उनको अच्छा लगता था रफ़ी साहब के गीत गाना और मन्ना डे साहब के गीत गाना। उनके पसंदीदा सिंगर थे मन्ना डे, जो कि ऑल टाइम फेवरेट थे। 1983 में उन्होंने गाया चलो बुलावा आया है माता ने बुलाया है। फिल्म थी अवतार। 1985 में फिल्म काला सूरज में भी गाया दो घूंट पिला दे साकिया, जो कि काफ़ी हिट रहा था। उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म अनजाने में एक गाना गाया कुछ ऐसे वो हमसे हुए पराए, और 2013 में फिल्म फुकरे में भी एक गाना गाया था नरेंद्र चंचल जी ने। फिर हाल ही में उन्होंने कोरोना पर एक गीत गाया डेंगू भी आया स्वाइन फ्लू भी आया चिकनगुनिया ने शोर मचाया कित्थे आया कोरोना। ये गाना हाल ही में उन्होंने गाया था। नरेंद्र चंचल जी ने लता मंगेशकर, मुकेश, मोहम्मद रफ़ी, आशा भोसले, महेंद्र कपूर, कुमार शानू जैसे नामी कलाकारों के साथ काम किया। उन्होंने मिडनाइट सिंगर नाम की किताब भी लिखी, जिसमें उन्होंने अपनी ज़िंदगी के संघर्ष को बयां किया है।
आज वो हमारे बीच नहीं हैं, मगर वो हमेशा हमारे दिलों में जिंदा रहेंगे एक मीठी याद बनकर। मेरी तरफ से ये एक ट्रिब्यूट नरेंद्र चंचल जी को। दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और ऐसे ही वीडियो लेने के लिए।